नमस्कार। दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने कार्यक्रम हम आप और कानून में। दर्शकों, आप और हम कहीं ना कहीं उपभोक्ता हैं। जी हाँ, क्योंकि हम रोज़ ही बहुत सी वस्तुओं का, बहुत सी सेवाओं का उपभोग करते हैं, कंज्यूम करते हैं। यानी ये कहें कि सुबह की चाय से लेकर दिन भर के क्रियाकलापों में और रात को बिस्तर पर जाने तक हम कहीं ना कहीं चाहे मॉस्किटो कॉइल जलाएँ, मच्छरदानी लगाएँ, एसी लगाएँ या कुछ भी करें, कहीं ना कहीं हम उपभोक्ता होते ही हैं। मेरी इन बातों से आप समझ ही गए होंगे कि आज का हमारा विषय उपभोक्ताओं से जुड़ा हुआ है। तो आइए सबसे पहले आपको बता दूँ हमारे आज के कार्यक्रम का विषय। हमारे आज के कार्यक्रम का विषय है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 नवीन संशोधनों सहित। और इस विषय पर आपसे बातचीत करने के लिए, हमारे सवालों का जवाब देने के लिए इस वक्त हमारे स्टूडियो में हमने आमंत्रित किया है श्रीमती रागिनी पांडे जी को, जो कि रायपुर से अधिवक्ता हैं। आप जानी मानी अधिवक्ता हैं रागिनी पांडे जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में।
नमस्ते नमस्ते नमस्कार।
और मैडम, जैसे कि उपभोक्ता पे हम बातचीत करने वाले हैं, तो जैसे मैंने शुरू में ही कहा कि हम सभी उपभोक्ता हैं, आप भी मैं भी, तो बहुत अच्छी बातचीत रहेगी आपके साथ।
जी। जी।
तो सबसे पहले आपसे यही प्रश्न करना चाहूँगी कि उपभोक्ता कौन होते हैं?
उपभोक्ता हर वो व्यक्ति है जो हम दैनिक आवश्यकताएँ हैं या कोई भी हम अपने पहनने से, खाने से, सोने, ओढ़ने, बिछाने, जो भी वस्तुओं का उपभोग व्यक्तिगत स्तर पे करते हैं, वो उपभोक्ता है।
हम्म। हम्म, हम्म। जी आ, मैम, जैसे ये उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 की यदि हम बात करें तो ये अधिनियम क्या है?
जी। ये अधिनियम उपभोक्ताओं के हितों की सुरक्षा के लिए ये अधिनियम 1986 में राजीव गांधी सरकार के द्वारा लाया गया था ताकि उपभोक्ताओं को अपने अधिकारों का, हितों का संरक्षण करने का अधिकार प्राप्त हो सके।
हम्म। जी। जी। अब मैम, जैसे उपभोक्ता संरक्षण नाम से ही लगता है कि उपभोक्ताओं के संरक्षण के लिए ये अधिनियम बनाया गया है, तो आपसे ये जानना चाहूँगी कि ऐसी क्या आवश्यकता पड़ी कि उपभोक्ताओं के संरक्षण के लिए अधिनियम लाना पड़ा?
जी। जी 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 जी। जी।
क्या ऐसी ज़रूरत पड़ी या ऐसी क्या घटना थी जिससे प्रेरित होकर इस अधिनियम को पारित किया गया?
ये उपभोक्ताओं का क्या है, जैसे भ्रामक कई चीज़ें होती हैं, प्रचार स्टार्स को लाके, कलाकारों को लाके, यानी इस प्रोडक्ट का प्रचार किया जाता है कि ये इतना अच्छा है, इस क्रीम को लगाओगे तो गोरे हो जाओगे, ये तेल लगाओगे तो सिर का दर्द दूर हो जाएगा।
हम्म। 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 हाँ। हाँ।
तो ये सब भ्रामक चीज़ों से बचाने के लिए और ताकि वो प्रोडक्ट सही है कि नहीं, अगर आप उसको इस्तेमाल करती हैं, अगर वो सही नहीं है तो आप, आप आपके साथ अगर चीटिंग हुई है तो आप अपने मुआवजे के लिए इस अधिनियम के तहत न्यायालय में जा सकते हैं, जो उपभोक्ता फोरम अलग से गठित किया गया हर राज्य सरकार के द्वारा, केंद्र में भी है, राज्य सरकार के द्वारा भी है, जिला स्तर पे भी है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। जी।
तो वहाँ आप अपने अधिकारों के संरक्षण के लिए, उसके मुआवजा के लिए कि आपको चीट किया गया तो मुझे यानी उसकी पूर्ति की जाए, मेरा पैसा भी वापस दिलाया जाए और जो मुझे उससे क्षति हुई है, मानसिक, शारीरिक, जो भी, तो वो मुझे यानी उसका मुआवजा दिलाया जाए, इसके लिए कहा।
हुँ, हुँ। हुँ। हाँ, हाँ। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। शारीरिक, हाँ। हुँ। जी। हाँ, मैम एक बात आपसे जानना चाहूँगी कि जैसे हम अ, वस्तुओं की बात करें कि वस्तु हम अ, उपभोग कर रहे हैं तो हम उपभोक्ता, क्या इसमें सेवाएँ भी शामिल हैं?
जी। जी, जी, पूरी सेवाएँ आ सब हर तरीके जैसे हॉस्पिटल में आप सेवा लेते हैं, पोस्ट ऑफिस में सेवा ले इवन यानी जो प्राइवेट एंड फंड प्राइवेट कंपनियों में जो लागू हैं, वो भी उपभोक्ता के दायरे में आते हैं।
तो किस तरह की सेवाएँ हैं? हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
एसआईसी वाला भी उपभोक्ता के दायरे में आता है।
जी।
तो ये है, यानी ऐसा नहीं कि यानी केवल यानी मतलब खाने-पीने या जो हम ऐसी भौतिक चीज़ें उपयोग कर रहे हैं, नहीं।
हुँ। हमने जी, हाँ। हुँ।
आजकल संचार क्रांति का इतना प्रचार-प्रसार हो गया है कि हर सोशल मीडिया, हर चीज़ में आपको यानी जो इस चीज़ का आपने उपभोग किया, नेट आपके यहाँ नहीं चल रहा है सही, उस कंपनी के ऊपर भी आप दावा ठोक सकते हैं।
हुँ। हुँ। हाँ। हुँ। अच्छा, जी।
आपके साथ चीटिंग तो नहीं हो रही है, आपको अच्छी सुविधाएँ बता के इतने जीबी का हम आपको देंगे और वो कम जीबी का आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, या आपका यानी सेल फ़ोन अच्छा नहीं चल रहा है, जो भी है, इलेक्ट्रॉनिक सामान भी आते हैं उसमें।
हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
आप सेवाएँ यानी मतलब सेवा से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं, जो आप अपने व्यक्तिगत उपयोग के, उसको व्यवसाय के लिए करते हो तो नहीं आओगे आप।
अच्छा। हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
केवल अपने व्यक्तिगत उपयोग, वो व्यक्तिगत में आप भी कर सकती हो, आप अपनी मम्मी को भी दे सकती हो तो वो भी उपभोक्ता कहलाएँगे।
व्यक्तिगत उपभोग के लिए, व्यक्तिगत उपयोग के लिए। हुँ।
ऐसा नहीं कि केवल आप अपने नाम से ली हो तो आपने उपयोग किया तो आप ही उपभोक्ता, नहीं, अगर आपने अपनी मम्मी को दे दिया वो भी उपभोक्ता कहलाएँगे, अगर वो चीज़ अच्छी नहीं चल रही है तो।
अच्छा, हाँ। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा। हुँ, हुँ। यानी अ, कोई चीज़ हमने खरीदी है अपने व्यक्तिगत उपयोग के लिए और हम उसे किसी को गिफ्ट करते हैं अ अ, एक उदाहरण के तौर पर, तो यदि वो चीज़ सही नहीं निकली तो भी वो उपभोक्ता के इसमें हाँ।
हाँ। हुँ। हुँ, हाँ, वो भी हाँ, उपभोक्ता की ही श्रेणी में, अगर आपने बेचा नहीं है तो।
हुँ, हुँ। अच्छा व्यावसायिक उसका आपने हाँ।
अगर आप उससे व्यवसाय करते हैं तो फिर आप का होता है, तब वो उपभोक्ता में नहीं आते आप।
अच्छा, तो फिर वो उपभोक्ता संरक्षण इसमें नहीं आएँगे।
जी, जी, जी।
जी, तो मैम अ, इस स संरक्षण उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को बनाने का उद्देश्य क्या रहा?
उद्देश्य उपभोक्ताओं के हितों का संरक्षण, जैसे पहले कोई नहीं कर सकता था।
हुँ।
अब आप सोचिए यानी अगर अपन इसके इतिहास में जाएँ उपभोक्ता के, तो सबसे पहले उल्लेख आया कब?
हुँ। हुँ। हुँ।
चाणक्य ने अपने उसमें कहा कि देखो भाई, सामान जो है अपना उचित रेट में बेचो, आम जनता को लूटो नहीं, ऐसा उनका सजेशन आया था।
हुँ। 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 हुँ।
उसके बाद क्रांति कहाँ आई? अमेरिका में।
हुँ, हुँ।
हम लोग ऐसे विदेशों से ज़्यादा प्रभावित रहते हैं, उनके आदर्शों को ज़्यादा हम लोग, तो उसके हिसाब से अमेरिका में क्रांति आई।
हाँ, प्रेरित होते हैं। जी। हुँ। हुँ।
15 मार्च उन्नीस सौ बासठ है मेरे ख्याल से, या उनसठ है, ऐसा कुछ है, सन ध्यान नहीं आ रहा है।
हुँ। जी। हुँ।
वहाँ फिर कैनेडी जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे, उन्होंने इसके संबंध में बिल लाया।
हुँ।
इसीलिए आप देखेंगे 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है।
उपभोक्ता संरक्षण, जी। हुँ, हुँ।
जी।
जी, यानी यहाँ से पहल हुई कि उपभोक्ताओं को ठगा ना जाए, इसका मुख्य उद्देश्य हम ये अ, मान सकते हैं।
हाँ। ठगा ना जाए। मुख्य उद्देश्य यही था कि यानी उपभोक्ताओं को यानी ज़्यादा कीमत लेके वस्तु प्रदान ना किया जाए, मतलब उनका शोषण ना हो, ऐसा।
जी। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
और जो भी इस चीज़ दी जाए वो सही दिया जाए।
तो मैम जी।
जो यानी आप ये फूल बेच रही हैं तो ये फूल ही है, ये प्लास्टिक का फूल है, ये ओरिजिनल फूल है ऐसा करके आप नहीं बेच सकती।
हुँ। हुँ, हुँ।
ये ये प्लास्टिक का ही फूल है ऐसा करके ही आप उपभोक्ता को देंगे।
अच्छा। यानी वास्तविकता जो है वो बताते हुए ही आपको अ, उपभोक्ता को चीज़ें बेचनी है और यदि वो चीज़ वास्तविक नहीं निक निकलती है तो उपभोक्ता न्यायालय की शरण में जा सकता है।
जी, बता के जी, जी। जी। नहीं, हाँ, तब। हाँ, जब वो ठगा जाता है तो आपसे मुआवज़ा प्राप्त कर सकता है, आपको सज़ा दिलवा सकता है।
हाँ। हाँ।
आज के आज जो विधि में प्रावधान किया गया है, जो संशोधन किया, आज के हिसाब से आपको सज़ा भी हो सकती है, आपको मुआवज़ा भी हो सकता है और आपको पेनल्टी भी लग सकती है।
जी। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। ओह!
हाँ, जी।
अच्छा, यानी संरक्षण के लिए हमें बहुत सारी चीज़ें प्राप्त हैं इस अधिनियम के तहत।
हाँ, प्राप्त है। जी, जी।
मैम लेकिन सबसे पहली बात तो यही उठती है कि उपभोक्ताओं को ये भी पता होना चाहिए कि उन्हें कुछ अधिकार भी मिले हैं। तो क्या उपभोक्ता के कोई अधिकार हैं जिनके तहत वो इन अधिकारों का उपयोग कर सके या मुआवज़ा ले सके?
अधिकार तो इसी में बताया ना, अधिकार यही है कि जैसे वो ठगा जाता है चाहे सेवाओं में, चाहे मोबाइल फ़ोन लेता है या किसी भी चीज़ में, वो प्रोडक्ट ख़राब निकलता है, वो दुकान वाले के पास पहले जाएगा।
हाँ। जी। हुँ। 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 हुँ।
दुकान वाले को अगर समझाए तो वो तो दादागिरी दिखाता है, अरे नहीं हम नहीं वो एक बार बिक गया हम नहीं वापस करेंगे ऐसा।
हाँ। हुँ। हुँ। जी, हाँ।
तो लेकिन आज ऐसा नहीं है।
हुँ।
आज अगर वो ऐसी दादागिरी दिखाता है तो आप यानी मतलब सीधे जिला उपभोक्ता फोरम में जैसा आपका वस्तु की आज तो यानी उसका दायरा बढ़ गया है, लेकिन आप जिला न्यायालय जो जिला उपभोक्ता फोरम में आप अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं।
हुँ। जी। हुँ, हुँ।
आज तो इतना सुविधा है कि आप ईमेल से भी आप शिकायत कर सकते हैं, मेल के द्वारा भी।
अच्छा। जी, जी।
लेकिन आप शिकायत दर्ज कर सकते हैं, जिला उपभोक्ता फोरम में जा सकते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
वहाँ आपको वहाँ क्या है प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत के अनुसार ही आपके साथ डिसीजन होगा, वहाँ विधि को नहीं देखा जाता।
हुँ, हुँ।
उस समय आपकी समस्या सुनेंगे, हमारा जवाब सुनेंगे।
हुँ। हुँ।
जैसे मैं अगर विक्रेता हूँ, आप क्रेता हैं, आपने कोई चीज़ खरीदा, अब मैं अपनी दादागिरी दिखाई कि नहीं दूँगी, आप जिला फोरम में गई, मुझे नोटिस मिला, मैं गई, तो मेरी भी बात सुनी जाएगी, आपकी भी बात सुनी जाएगी और प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों के अनुसार ही न्यायालय जो है वो फैसला देगा।
हुँ। जी। हुँ। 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 हाँ।
आज इतनी सुविधा है उपभोक्ताओं को।
जी। हुँ। तो मैम अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होना अ, सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है, ये लगता है।
बहुत ज़िम्मेदारी अपने स्वयं की है। आज जितने प्रचार प्रसार हमारे यहाँ अंतर्राष्ट्रीय कंपनियाँ आ गई हैं, हम उनके सामानों का उपभोग उपयोग कर रहे हैं और हम तो एक तरह से कहो तो भारत देश हमारा बहुत बड़ा उपभोक्ता देश ही है।
जी, हाँ। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी, हाँ।
सारी दुनिया की चीज़ों का हम इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना?
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उससे यानी बहुत सारे अधिकार के लिए हमें भी जागरूक होना पड़ेगा और उसको समझना पड़ेगा।
जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ।
जी।
तो मैम अ, जैसे ये उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है, तो ये कब लागू हुआ भारत में?
जी। भारत में नाइनटीन एटी सिक्स में राजीव गांधी सरकार के द्वारा उसमें बहुत सारी कमियाँ थी, तो इसलिए अभी नया संशोधन लाए माननीय रामविलास पासवान जी ने, जो खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री थे।
1986 में ही। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
उन्होंने बहुत अच्छा अभी बहुत सारे संशोधन, बहुत सारी शास्तियाँ लगा के उन्होंने बहुत अच्छे से समझाया भी सदन में और बहुत अच्छा उन्होंने ये अधिनियम लाया।
हुँ। हुँ, हुँ।
बहुत सारे पहले जो 86 का अधिनियम था उसमें चार अध्याय थे और 31 धाराएँ थी और अभी आज जो संशोधन हुआ है उसमें आठ अध्याय हैं, 107 धाराएँ हैं।
हुँ। जी। हुँ। हुँ। जी। हुँ। जी, तो मैम अब तो आपसे यही जानना चाहूँगी कि जो 86 वाला अ, जो अधिनियम था और अब हम जो इसका एक विस्तृत प्रारूप देख रहे हैं जिसकी आप बात कर रही हैं, तो दोनों में किस तरह का फ़र्क आप देखती हैं और दोनों में अ, फ़ायदा कितना हमको दिखता है कि उपभोक्ताओं के लिए ज़्यादा फ़ायदा हो गया है, तो किस नज़रिए से आप इसे बताना चाहेंगी?
जी जी। जैसे आपके ऊपर बॉस होते हैं तो आप बॉस के इशारे पे काम करती हैं और सही काम करती हैं, आपको देखने वाला है, आपके ऊपर दंड देने वाला है, तो आप सही ढंग से काम करेंगे, अनुशासन में रहेंगे।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
और जब आपके ऊपर कोई नहीं रहेगा तो आप अनुशासन में, इसी तरीके से पहले नाइनटीन एटी सिक्स में कोई यानी ऐसी संस्था नहीं थी जो नीचे इतना दबाव बनाती या देखती या उपभोक्ताओं के हितों का संरक्षण के लिए जागरूक रहती।
हाँ। हुँ। जी, हाँ। हुँ, हुँ।
अभी क्या है, केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिका प्राधिकरण का गठन हो गया है, उसमें मंत्री जी रहते हैं अध्यक्ष, और पूरे देश से लोग उसमें मनोनीत किए जाते हैं, सदस्य बनाए जाते हैं जो विभिन्न क्षेत्रों से, चाहे उसमें अधिकारी भी रहते हैं, प्रशासनिक अधिकारी भी रहते हैं, आम यानी जो सामाजिक स्तर के अच्छे लोग रहते हैं वो उनको यानी विद्वान लोगों को उसमें रखा जाता है।
हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी। हुँ। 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 रखा जाता है, जी।
तो ऐसे यानी कुछ जैसे किसी उपभोक्ताओं के अधिकारों का हनन होता है तो वो भी डायरेक्ट उसको संज्ञान में ले लेते हैं।
हुँ।
यहाँ तक उनको पावर आज की डेट में इतना है कि उस उत्पाद करने वाले के ऊपर वो बहुत बड़ी शास्ति भी लगा सकते हैं, पेनाल्टी भी लगा सकते हैं, उसका लाइसेंस भी रद्द कर सकते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ। जी। हुँ, हुँ। यानी बहुत पावर मिले हुए हैं समिति को।
तो हाँ जी हाँ, इस समय बहुत पा, पहले पावर नहीं था, अभी बहुत पावर मिला है।
जी। जी। हुँ।
जी।
जी, मैम आपसे यही जानना चाहूँगी कि समिति का गठन कैसे होता है और क्या ये समिति हर स्तर पे है, जैसे एक राष्ट्रीय स्तर पे है या राज्य स्तर पे भी है?
जी जी जी।
किस तरह से ये काम करती है?
ये मैंने कहा ना, जैसे केंद्रीय सेंट्रल में जो है वो केंद्रीय मंत्री रहेंगे, केंद्रीय जो उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण है उसमें अध्यक्ष वो रहेंगे।
हुँ। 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 जी। हुँ। हुँ।
वैसे राज्य में राज्य के मंत्री, खाद्य मंत्री जो रहते हैं वो रहते हैं।
हुँ, हुँ।
जिला स्तर पे वहाँ के अध्यक्ष बनाए जाते हैं, मनोनीत करते हैं वो भी, लेकिन ये इससे रहते हैं, आपके प्रशासनिक अधिकारी में से रहते हैं।
जी। हुँ। अच्छा, जी।
जी।
यानी अलग-अलग जगहों पे इसकी अ, समिति
जी। अभी जैसे जिला अपना जिला फोरम है, वहाँ पे जो अध्यक्ष रहेंगे वो विधि विभाग से रिटायर नहीं, विधि विभाग के जिला में जो रहते हैं वो विधि विभाग के ही जो जजेस रहते हैं उन्हीं की नियुक्ति होती है अध्यक्ष में।
हुँ। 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 जी।
सदस्यों की नियुक्ति समाज से होती है, उसको यानी जो भी गवर्नमेंट है वो अपना देख के करती है।
अच्छा। हुँ, हुँ।
जी।
अच्छा, यानी जन सामान्य से भी लोगों को लिया जाता है और
हाँ, और जैसे राज्य राज्य का जो है, राज्य आयोग जो उपभोक्ता संरक्षण आयोग है, वो उसमें अध्यक्ष रिटायर न्यायाधीश रहते हैं उच्च न्यायालय के, वो ही वहाँ के पदेन अध्यक्ष बनते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ।
तो ऐसा वहाँ पे उच्च यानी ऐसे हाँ, विधि से संबंधित ही लोग ज़रूर रहते हैं वहाँ पे जो जिनको विधि का ज्ञान हो।
व्यवस्था। हाँ, इस तरह की? जी। अच्छा। जी।
जी।
अ, मैम आपसे ये जानना चाहूँगी कि जैसे एक समय था कि मैं जैसे गई दिल्ली या मुंबई कहीं घूमने जाती हूँ, तो मैं वहाँ से कुछ सामान खरीद के ले आती हूँ।
जी। जी। हुँ, जी।
अगर सामान में कोई त्रुटि निकलती है या मुझे वास्तविक रूप में नहीं मिला जैसा कि आपने बताया, तो क्या मुझे उसके लिए दिल्ली जाना पड़ेगा, मुंबई जाना पड़ेगा उसके अ, उस सामान के लिए अगर मैं लड़ना चाहती हूँ या शिकायत करना चाहती हूँ, तो क्या व्यवस्थाएँ हैं इसमें?
जी। नहीं, यही तो ये वही यही इस जो 2019 का जो एक्ट संशोधन के साथ आया है, वही इसकी खूबसूरती है।
हुँ। हुँ। हाँ, हाँ।
ये उपभोक्ता को इतना ज़्यादा अधिकार देता है कि आप यानी दिल्ली में खरीदी सामान, तो पहले था 1986 सिक्स का जो प्रावधान था वो आपको दिल्ली जाके करना पड़ता।
जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी। हाँ।
आज आपको अधिकार है कि आप जहाँ कार्य करती हैं, जहाँ रहती हैं, यहाँ से आप फोरम में आप उसके खिलाफ वाद दायर करेंगे, वो आएगा अपने पक्ष रखने के लिए और आपको जो भी होगा, आपका पक्ष सही रहेगा, आपका वो प्रोडक्ट खराब रहेगा तो उसको मुआवज़ा भी देना पड़ेगा, पेनाल्टी भी लगेगी, उसको सज़ा भी हो सकती है।
हुँ। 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 अच्छा। हुँ। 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 अच्छा, ये वास्तव में बहुत अच्छी सुविधा है, बहुत अच्छा प्रावधान है।
जी। बहुत अच्छी बहुत अच्छी, बहुत ज़्यादा व्यापक कर दिया है।
जी, हाँ।
हाँ।
मैम ये तो बात हुई कि जैसे मैं वहाँ जाके सामान खरीद के आती हूँ, तो मैं जहाँ रहती हूँ, तो वहाँ से मैं वाद दायर कर सकती हूँ उनके अगेंस्ट।
जी। जी। जी, जी।
लेकिन कोई हमारे अ, साथी हैं वो गाँव में हैं, तो उनके लिए क्या व्यवस्थाएँ हैं मैडम?
जी।
क्या गाँव के लोगों को शहर तक आना पड़ता है, ज़िला स्तर पर या ब्लॉक स्तर पर, विकास खंड में?
जिला स्तर पे आना पड़ेगा।
ज़िला स्तर में आना पड़ेगा।
जी, जिला स्तर पे आना पड़ेगा।
मैम उसके लिए क्या प्रोसेस है और वो कहाँ वाद दायर कर सकते हैं?
नहीं, अगर वो उसको अगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जानकारी हो, तो ई-कॉमर्स के ज़रिए भी वो अपना यानी मतलब इलेक्ट्रॉनिक से अपना वाद दायर कर सके और 3 महीने में डिसाइड करना उसमें मैंडेटरी है उसमें, कि आवश्यक ही है।
हुँ। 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 अच्छा। हुँ। अच्छा। जी, और यदि उन्हें अ, जानकारी नहीं है तो?
हाँ। अगर उनको जानकारी नहीं तो जिला उपभोक्ता फोरम में आके उनको शिकायत दर्ज करानी पड़ेगी।
हुँ, हुँ।
शिकायत करें, 5 लाख रुपए तक कोई भी कोर्ट फीस नहीं है। जी, हाँ, अभी जिला उपभोक्ता फोरम 1 करोड़ तक का मुकदमा देख सकता है।
अच्छा, अरे वाह! हुँ, हाँ। हुँ। हुँ, हुँ। ज़िला उपभोक्ता फ़ोरम, जी।
पहले पहले 20 लाख तक देखता था, अभी हाँ, अभी 1 करोड़ तक देख सकता है।
अच्छा, अब 1 करोड़ हो गया।
1 करोड़ से 10 करोड़ राज्य और 10 करोड़ के बाद ही केंद्र में जाएगा।
जी। हुँ। अच्छा, यानी अगर छोटी-मोटी चीज़ें हैं और छोटे-मोटे इस तरह के वाद हैं, तो वो अपने लेवल में ही अ, निपटा निपटारा हो सकता है उनका।
जी। हाँ। जी, जी। हाँ, नहीं और इसमें एक और अच्छी बात ये हो गई है कि अ, 2019 का जो संशोधन है, इसमें मध्यस्थता का भी प्रावधान है।
जी, ज़रूर। हुँ।
जैसे आप क्रे आप विक्रेता हैं, मैं क्रेता हूँ, तो हम दोनों अगर चाहें तो न्यायालय में आपसी सहमति से भी कर सकते हैं।
अच्छा। हुँ। हुँ।
जैसे ह अगर आपने शिकायत कर दी है और मैं विक्रेता हूँ, मैं यानी नोटिस पे गई, तो मैं ये कह सकती हूँ कि सर हाँ, हम राज़ीनामा करना चाहते हैं, हमसे गलती हुई, हम इनका मुआवज़ा देंगे।
अच्छा। हुँ। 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 अच्छा।
तो वो दारी यानी ना कोई जीतेगा, ना कोई हारेगा।
जी, यानी एक बहुत खूबसूरत पहलू भी है कि बिना किसी हाँ, <laughs> बिना किसी लड़ाई के आपका मामला अ, सुलझ जाता है आपसी सहमति के साथ।
हाँ, बिना बिना लड़ाई के। जी, जी, जी। जी, जी।
जी, मैम जैसे कि आपने बताया कि अ, इसमें दंड का भी प्रावधान है, तो किस तरह का दंड दिया जाता है?
जी, जी। दंड इसमें कारावास का भी है, पहले नहीं था सर, अभी कारावास का ही है।
हुँ। हुँ। हुँ।
यानी 6 महीने से लेके 5 साल तक का कारावास दे सकता है।
जी।
अगर आप बार-बार, बार-बार, बार-बार ऐसे अपनी गलतियाँ दोहराते रहे, उनकी आपकी गलतियाँ सामने आती गईं उत्पादक की, तो फिर वो जो हम कमीशन है, ये आपके खिलाफ बड़ी सी बड़ी कार्यवाही कर सकता है।
हुँ। हुँ। जी। हुँ। हुँ।
50 लाख तक का भी जुर्माना जा सकता है।
अच्छा। हुँ, हुँ।
यानी 10 लाख, 20 लाख से लेके 50 लाख तक का जुर्माना का प्रावधान है।
जी। हुँ।
उच्च उच्च स्तर तक का बात बता रही हूँ मैं।
हुँ, जी।
और 6 महीने से लेके 5 साल तक की सज़ा का प्रावधान है इसमें।
हुँ, हुँ। जी, और हाँ, वही मैं ज जानना चाह रही थी।
तो ऐसा और मुआवज़ा अलग देना पड़ेगा आपको। हाँ, नहीं उपभोक्ता को मुआवज़ा अलग देना।
तो मैम ऐसा क्या होता है जैसे अ, अगर किसी ने ₹100 का सामान खरीदा है, तो उसे कितना मुआवज़ा मिल सकता है उसके एवज़ में?
जी। जी। 100 रुपए का सामान खरीदा है, अगर उसके साथ चीटिंग हुई है, तो न्यायालय अपने विवेकानुसार उसको 10,000 भी मानसिक उसकी यातना के लिए, उसकी यानी आने-जाने की क्षतिपूर्ति, ऐसा जो भी वो कैलकुलेट करता है न्यायालय कि हाँ, यानी 100 रुपए के प्रोडक्ट के पीछे इसको इतना नुकसान हुआ है, तो वो उस नुकसान की भरपाई करवाता है।
हुँ। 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 हुँ, हुँ, हुँ। जी, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जैसे मैम एक उदाहरण हम लेते हैं कि किसी व्यक्ति ने अ, कुछ ऐसा प्रोटीन लिया या कुछ ऐसा अ, खाने में उसको कोई ऐसी चीज़ दी गई, ये बोल के कि इससे आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा और उसका प्रतिकूल, उसका विपरीत प्रभाव पड़ा उस पर, उसकी तबीयत खराब हो गई, ज़्यादा खराब हो गई और ऐसे में यदि वो जाता है यहाँ उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की मदद लेता है, तो उसे किस तरह की सुविधा मिलेगी मैम?
जी। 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 जी, जी। हुँ। जी। ये तो भ्रामक बहुत प्रचार आजकल स्वास्थ्य को लेके तो बहुत यूज़ किया जा रहा है उपभोक्ताओं को।
हुँ। जी। हुँ।
तरह-तरह के प्रोटीन इसको खाओगे तो ऐसे हो जाओगे, बी यानी आप 20 साल के दिखने लगोगे, यंग दिखोगे, 40 साल का बूढ़ा व्यक्ति यंग दिखेगा।
हुँ। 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 हुँ।
ये ऐसे-ऐसे भ्रामक बहुत प्रचार और इन्हीं से सुरक्षा के लिए अभी जो नया संशोधन अधिनियम लाया गया है, वो लाया गया है।
जी। अधिनियम, जी। हुँ। हुँ। हुँ।
अगर आपकी हेल्थ उस प्रोडक्ट को यूज़ करने से डाउन होती है, तो आप बेहिचक न्यायालय में जा सकते हैं, उसके खिलाफ परिवाद दायर कर सकते हैं और वो उसको बता सकते हैं कि ये जितनी-जितनी इतनी परसेंट विटामिन है, इतना परसेंट प्रोटीन है, ये सब सारा उसमें कंटेंट डाला रहता है ना, तो वो अगर उसके मानक के अनुसार वो नहीं सिद्ध होता तो मुआवज़ा दिलवाएगी उपभोक्ता फोरम।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। अच्छा, जी।
हाँ, और वो हो सकता है उसका लाइसेंस भी निरस्त कर दे, हो सकता है उसको सज़ा भी दे दे कि आप किसी के हेल्थ के साथ, किसी के स्वास्थ्य के साथ आप खिलवाड़ नहीं कर सकते।
हुँ। हुँ, हुँ। खिलवाड़ कर रहे हैं, जी।
जी।
मैम इसमें क्या कोई समय अवधि होती है? जैसे अगर अ, व्यक्ति ने 1 महीने पहले सेवन किया और 2 महीने बाद उसको रिज़ल्ट मिल रहा है कि उसकी तबीयत खराब हो गई। अब समझिए कि सिर पे कोई तेल लगाया या कोई प्रोडक्ट यूज़ किया और उसके बाद उसके बाल ही नहीं रहे।
जी। जी। नहीं साल भर के साल भर साल भर के अंदर कर सकता कर सकता है।
साल भर के अंदर वो प्रतिवाद दायर कर सकता है, उसमें कोई ऐसे समय सीमा नहीं है कि इतने दिन में ही आपको जैसे हुँ।
बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं स नहीं, नहीं। नहीं, लेकिन फिर भी जैसे आपने यूज़ किया उसका यानी कोई भी प्रोडक्ट आप यूज़ करती हैं, तो उसका 6 महीने, 7 महीने में तो रिज़ल्ट आपको दिखेगा ही।
हुँ। हुँ। जी, हाँ, हाँ।
उसका ह हानि-लाभ कुछ तो दिखेगा, तो वो उसके हिसाब से आप साल भर के अंदर आराम से कर सकती हैं ना।
हुँ, हुँ। अच्छा।
हाँ।
कभी।
जी, यानी कोई ऐसे ए- एक साल के भीतर कभी भी किया जा सकता है।
नहीं ऐसे देखो जैसे सिविल सूट वगैरह तीन साल के अंदर अपन डालते थे, लेकिन यहाँ साल भर के अंदर लोग डाल ही देते हैं प्राय।
जी। हुँ। अगर नुकसान हुआ है तो कोई भी नहीं चाहेगा कि रुकें, ज- जल्दी से जल्दी चाहेंगे कि न्याय मिल जाए।
हाँ, नुकसान हो हाँ, कोई हाँ, कोई भी नहीं। जी, जी, जल्दी से जल्दी चाहेगा।
जी। मैम, ये जो नया अ, संशोधन के साथ अधिनियम हम देखते हैं, इसकी खूबसूरती मतलब इसका सबसे खूबसूरत पहलू आपको क्या लगता है?
जी हाँ, जी। सबसे खूबसूरत पहलू तो वो केंद्रीय आयोग का जो गठन हुआ है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत केंद्रीय आयोग का जो गठन हुआ है, वो सबसे बड़ी खूबसूरती है, क्योंकि आपके ऊपर एक बॉस बैठ गया है, आपको आपके हितों की सुरक्षा करने वाला, उसको देखने वाला, मॉनिटरिंग करने वाला एक व्यक्ति बैठ, पहले नहीं था ऐसा कुछ।
हुँ, हुँ। हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ। मॉनिटरिंग एक हो रही है, हम कह सकते हैं। जी। हुँ। जी।
<coughs> दूसरा ये है, संचार क्रांतियाँ इतनी आ गई तो आपका देखिए जैसे आपके अमेज़न है, फ्लिपकार्ट है, मिंत्रा मित्रा वगैरह है, ये सब ऑनलाइन शॉपिंग हो रही है।
हुँ। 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 हुँ।
ये इनका यानी इनको मजबूरी है आपको बताना कि आप हमारा प्रोडक्ट यूज़ करो, अगर आपको पसंद नहीं आता तो इतने दिन के अंदर आप वापस करेंगे और इतने दिन में आपको वापस करना ही है, इसके बदले हम आपको फ्रेश माल देंगे, नहीं अच्छा होगा तो हम आपका पैसा, ये सारी चीज़ें उपभोक्ता को बताना आज इनकी मजबूरी है।
हुँ। जी। हुँ। हुँ।
ये अपनी मजबू इनका ये ये एक खूबसूरती है।
अच्छा।
क्यों?
हुँ।
क्योंकि हमारे यहाँ का एक्ट जो है, प्रावधान जो है वो हार्ड बनाया और उनको पता है कि हमको सज़ा मिल सकती है, इसलिए वो उपभोक्ताओं को जागरूक करते हैं और हर माल वो वापस करते ही हैं।
हुँ। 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 जी।
और इसलिए ये चीज़ ये हो गया जो संचार माध्यम से हमारा आ रहा है, ऑनलाइन शॉपिंग कहते हैं ना, ई कॉमर्स हो गया ये तो।
हुँ। हुँ। जी। ऑनलाइन शॉपिंग, जी। हुँ।
वैसा ही ई कॉमर्स के द्वारा हम अपना ऑनलाइन शिकायत दर्ज करा सकते हैं उपभोक्ता फोरम में, किसी उपभोक्ता आयोग में जिसमें भी अपना कराना चाहें, तो वो उस जितना जितने का नुकसान है, सबका अपना अपना एक क्राइटेरिया है।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ। हुँ।
धनीय जो पहले था कि आप बीस लाख तक का ही केस कर सकते थे जिला फोरम में, अब एक करोड़ तक का कर सकते हैं, है ना।
हुँ। हुँ। अच्छा। जी, हाँ, हाँ, हाँ।
आपको यानी वहाँ नहीं तो एक करोड़ में कहाँ जाना पड़ता था, केंद्रीय दिल्ली दौड़ना पड़ता था, तो उससे अपन बच गए।
केंद्रीय जी, जी, हाँ।
ये सारी चीज़ें अच्छी हैं।
हुँ। अच्छा, जी।
हाँ।
मैम अ, एक जागरूक उपभोक्ता की क्या पहचान होती है? आप क्या कहना चाहेंगे कि अ, अगर हम उपभोक्ता हैं तो हम किस तरह से जागरूक रह सकते हैं और इस तरह के छल और दिखावटों से बच सकते हैं?
ना, जागरूक उपभोक्ता का तो मैं यही कहूँगी कि एक तो आवश्यकताओं के अनुसार ही आप किसी प्रोडक्ट को इस्तेमाल करें, ज़्यादातर नेचुरल चीज़ें लें, आप देखें उसमें क्या कंटेंट डले हुए हैं, कैसी चीज़ें हैं, क्या चीज़ें हैं।
हुँ, हुँ। जी।
ये नहीं कि कोई यानी फ़िल्मी कलाकार आके बता दिया कि ये चीज़ लेने से देखो बॉडी बन गई, ये पाउच हमने खाया तो हम ऐसे उड़ने लगे, तो हकीकत की दुनिया में तो ऐसा होता नहीं।
हुँ। हुँ। जी। हुँ।
तो जागरूक उपभोक्ता को तो ये चाहिए कि और किसी बाइक से हम उड़ते हुए चलेंगे, ऐसा तो नहीं होता।
नहीं होता, जी। हुँ। हाँ, बिल्कुल।
तो ये चीज़ तो अपनी आँखों को खोल के रखना पड़ेगा।
और केवल यानी फ़िल्मों में दिखने के लिए या भ्रामक प्रचार से ऐसा बचना चाहिए।
बचना चाहिए। जी।
हाँ, ये
मैम अ, मैं अ, जो हमारे ग्रामीण दर्शक हैं, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहती हैं कि यदि उ उन्हें किस तरह से सतर्क रहना है और किस तरह वो आके उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का फ़ायदा ले सकते हैं?
ग्रा नहीं, ग्रामीणों को तो मैं यही कहना चाहूँगी आजकल जो नए बच्चे हैं ग्रामीण, वो केवल मोबाइल यूट्यूब में देखते हैं।
हुँ। हाँ।
फ़िल्मी कोई फ़िल्म देखेंगे, फ़िल्मी हीरो हीरोइनों को बहुत नकल मारते हैं, तो उस नकल से बचें, नकल करें, अकल से करें।
हाँ। हुँ। क्या बात है!
हाँ, हाँ, तो ये चीज़ें हैं, ज़्यादा अपनी अपने ज़मीन पे पैर रखें, हकीकत की दुनिया में जिएँ, स्वप्नों स्वप्न लोक से वापस आएँ और उसके बाद ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है।
<laughs> जी। हुँ। हुँ। हकीकत की दुनिया में जिएँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ।
आपके आस-पास ही बहुत सारे हब्स हैं हमारे यहाँ, किचन से लेके हर जगह कि ऐसी चीज़ें हैं कि वो चीज़ आपकी खूबसूरती बढ़ा देगी, कोई प्रोडक्ट नहीं बढ़ाएगा।
हुँ। जी। हुँ, हुँ।
तो इतना यानी मतलब <laughs> इस चीज़ से आ इंसान को जागरूक होना चाहिए, अपनी दादी, काकी से भी कुछ सलाह लेनी चाहिए और जो भी इस्तेमाल करें, किसी 4 लोगों से सलाह लेके करें कि ये प्रोडक्ट कैसा है, तो वो चीटिंग से बच जाएँगे।
क्या बात है! जी। हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी, भ्रामक विज्ञापनों में ना जाएँ, लोगों को देखकर अ, उसको फ़ॉलो ना करें।
मैं हाँ, विज्ञापन में ना जाएँ। हाँ, जी।
जी। अ, रागिनी पांडे जी आज आप यहाँ आई हो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम इस विषय पर आपने इतनी विस्तृत जानकारी हमें हमारे दर्शकों को दी, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank.
धन्यवाद। तो देखा दर्शकों आपने आ, जिस तरह से रागिनी पांडे जी ने कहा कि भ्रामक विज्ञापनों से बचें, देखा-देखी से बचें। जी हाँ, हकीकत में अपने पैर रखें, अपने सपनों को पंख ज़रूर दें, लेकिन उन सपनों को हकीकत में बदलने का जज़्बा ज़रूर रखें। आपसे फिर मुलाकात होगी। आज के इस अंक से दीजिए इजाज़त। नमस्कार।